A news update sponsored by ProSkill Hub. Get your dream job. Address: Ground floor, John Tower, College Chauraha, Rewa.
नमस्कार, आप देख रहे हैं vindhyatimes और मैं हूं आपके साथ स्वाति। खजुरी ताल में श्री राम कथा के पांचवें दिन भक्तों की भारी भीड़ दिखी है। कथा व्यास श्री राम भद्राचार्य महाराज ने कहा, भगवान चतुर्भुज विष्णु के अवतार श्री राम नहीं बल्कि अवतारी हैं। बता दें, सुबह हवन पूजन, शाम में श्री राम कथा एवं रात्रि में सांस्कृतिक कार्यक्रम हुआ है। श्री मानस पीठ खजुरी ताल में इस समय बृहद धार्मिक आयोजन चल रहा है। शताब्दी महोत्सव के चतुर्थ दिवस प्रातः हवन करने वाले श्रद्धालुओं की भारी भीड़ देखने को मिली। श्री राम कथा के दौरान कथा व्यास हिंदू धर्मगुरु पद्म विभूषण श्री राम भद्राचार्य महाराज ने बताया, अभी मैं चौहत्तर वर्ष का हूँ, मेरे अनुसार अभी मैं पचास वर्ष और जीऊंगा। साथ ही मेरे गुरुजी ने कहा है, मैं रात में कम सोता हूँ क्योंकि मैं भजन करता हूँ। भोजन अधिक करोगे तो नहीं पचेगा क्योंकि इसमें मात्रा होती है, किंतु भजन में कोई मात्रा नहीं होती, इसलिए भजन अधिक करना चाहिए। कथा के दौरान कहा कि जगत गुरु रामललाचार्य ने वचन दिया है कि खजुरी ताल में रामचरित मंदिर बनेगा और गुरुदेव दोबारा कथा करने आएंगे। कथा का वाचन करते हुए रामभद्राचार्य ने बताया कि भगवान चतुर्भुज विष्णु के अवतार श्री राम नहीं हैं बल्कि अवतारी हैं। एक बार मनु ने तपस्या की और बोले कि जिनसे दस दस लक्षण हो धर्म के, मुझे वो भगवान चाहिए। तब भगवान श्री राम का धरती में जन्म हुआ। इस दौरान वरिष्ठ पीठाधीश्वर डॉक्टर रामविलास वेदांती महाराज, कार्यक्रम के आयोजक श्री मानस पीठ खजुरी ताल के पीठाधीश्वर जगत गुरु श्री रामललाचार्य महाराज, लालितांबा पीठाधीश्वर जयराम महाराज मंचासीन रहे। वहीं कार्यक्रम का सफल संचालन महाराज के कृपा पात्र मधुसूदन मिश्रा ने किया।
A news update sponsored by ProSkill Hub. Get your dream job. Address: Ground floor, John Tower, College Chauraha, Rewa.